हम लोकतांत्रिक तरीके से छात्र हित की लड़ाई लड़ रहे हैं और 11 सूत्री मांग रख रहे हैं, जिसके लिए हमें अरेस्ट किया जा रहा है।
पुलिस आपको अरेस्ट कर रही है। आपने परमिशन नहीं लिए
क्या बिहार में लोकतंत्र नहीं बच गया? क्या बिहार में लोकतंत्र नहीं बच गया? हम लोकतांत्रिक तरीके से हम लोग सही डिमांड को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं।
बिना परमिशन के
पुलिस ने जहाँ हमें रोका हम रुक गए।
परमिशन क्यों नहीं लिए?
पुलिस ने हमें कहा कि एप्लीकेशन दीजिए, हम दे रहे हैं। ये देखिए हमारा डिमांड है।
नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं LIVE BIHAR. बिहार में प्रतियोगी परीक्षाओं में हो रही धांधली को रोकने और इन प्रतियोगी परीक्षाओं में पारदर्शिता लाने के लिए आज 11 फरवरी को पटना कॉलेज से छात्र महाआंदोलन की शुरुआत दिलीप, छात्र नेता दिलीप की अगुवाई में हुई और ये जो पूरा कारवां था ये पटना कॉलेज से होते हुए जेपी गोलंबर गांधी मैदान गेट नंबर 12 के पास तक पहुंचा। लेकिन उसके बाद एक बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें देखिए, छात्र नेता दिलीप को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, उन्हें हिरासत में ले लिया है और इसका कारण केवल इतना है कि वो सीएम आवास के पास तक जाना चाहते थे, छात्रों के हित में सवाल उठा रहे थे। वहां पर जो पुलिस प्रशासन है उनका कहना है कि आपने परमिशन नहीं लिया है, बल्कि उनका और जो महाआंदोलन जो कर रहे हैं छात्र, उनका कहना है कि परमिशन लिया गया था छात्र आंदोलन के लिए। ये सड़कों पर हुजूम छात्रों का उतरा, जेपी गोलंबर के पास जो छात्र हैं, अभ्यर्थी हैं, वो बैठ गए, आंदोलन पुरजोर हो रहा था। तमाम तस्वीरें हमने आपको दिखाई, पुलिस प्रशासन पूरी तैनाती के साथ वहां खड़ा था, लेकिन जब छात्र नहीं हटे, उन्होंने सीएम आवास तक जाने की जिद पर अड़े रहे, तो बाद में उनके जो लीडर हैं छात्र नेता दिलीप, जो कि इस महाछात्र आंदोलन की अगुवाई कर रहे थे, उन्हें पुलिस हिरासत में ले जा रही है। सुनिए और देखिए यह विजुअल जिसमें छात्र नेता दिलीप को कैसे पुलिस हिरासत में ले रही है और क्या कुछ बोल रहे हैं इस दौरान छात्र नेता दिलीप।
हम लोकतांत्रिक तरीके से छात्र हित की लड़ाई लड़ रहे हैं और 11 सूत्री मांग रख रहे हैं, जिसके लिए हमें अरेस्ट किया जा रहा है।
पुलिस आपको अरेस्ट कर रही है। आपने परमिशन नहीं लिए
क्या बिहार में लोकतंत्र नहीं बच गया? क्या बिहार में लोकतंत्र नहीं बच गया? हम लोकतांत्रिक तरीके से हम लोग सही डिमांड को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं।
बिना परमिशन के
पुलिस ने जहाँ हमें रोका हम रुक गए।
परमिशन क्यों नहीं लिए?
पुलिस ने हमें कहा कि एप्लीकेशन दीजिए, हम दे रहे हैं। ये देखिए हमारा डिमांड है। हम दे।
तो अभी आपने देखा वो पूरी तस्वीर जिसमें कि छात्र नेता दिलीप को गिरफ्तार करके उन्हें ले जा रही है पुलिस, और इस दौरान वो बोल रहे हैं कि यह निकम्मी सरकार लोकतंत्र की हत्या कर रही है, हमारे आवाज़ों को बंद करने की, हम जो आवाज़ उठा रहे हैं जनहित में, सही छात्रों के हित में, उसे कुचलने की कोशिश यह सरकार कर रही है। इसी वजह से छात्र नेता दिलीप को हिरासत में ले लिया गया है। वहां पर स्थिति जो है वो बिगड़ती नजर आ रही है। जैसे ही छात्र नेता दिलीप गिरफ्तार हुए हैं, उन्हें हिरासत में लिया गया है और तमाम वहां पर जो अभ्यर्थी हैं वो अभी भी मौजूद हैं और उनका कहना है कि दिलीप को अभी तत्काल हिरासत से छोड़ा जाए। पुलिस प्रशासन ने उन्हें अपने कब्जे में लिया है, तो कारण बताए। और क्या अभ्यर्थी अपनी आवाज भी ना उठाए? क्या यह सरकार छात्रों की आवाज को भी अब दबाने की कोशिश कर रही है? आखिर क्यों? धांधली की बात जब करते हैं, उसमें जांच की बात होती है, तो यह सरकार छात्रों पर बेरहम हो जाती है और तमाम जो अभ्यर्थी सड़कों पर उतरते हैं उन्हें गिरफ्तार कर हिरासत में ले लेती है और लोकतंत्र की हत्या कर रही है यह जो निकम्मी अभी बिहार की सीएम नीतीश की सरकार है, ऐसा कहना है छात्रों का, वहां पर मौजूद अभ्यर्थियों का। अब देखना होगा आगे क्या कुछ होता है। तमाम तस्वीरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।
LIVE BIHAR यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।